याँ है फ्रेंट्स गुड यूदूनिंग कैसे हैं सब 5 बाइभ कि अप अच्छे होंगे तो फ्रेंट्स साम का शमय है और रोत साम के 6 बजने वाले हैं तो सुबह से मैंने वीडियो नहीं रिकॉर्ड किया है क्योंकि record करने का शमय हमें नहीं मिला है तो मैंने जैसे कि हमें शमय मिला है वैसे ही मैंने वीडियो स्टार्ट कर दिया है यहां पर और अभी जो है शाम का समय है मैं खाना बनाने की तैयारियां करने जा रही हूं और बच्चों की फर्माइस है कि आज को चोडियां बननी चाहिए क्योंकि यह लोग सुबै से कह रहे थे कि हमें आज खोकि चोड़ियां बननी चाहिए तो हमारे पास शमय नहीं था तो मने नहीं बनाया तो आज मैंने अभी सोचा कि चलो भी शाम को बना देते हैं तो मैं तैयारियां करने जा रही हूं और अभी हमको कहीं जाना भी है तो फ्रेंट्स जल्दी जल्दी मैं कल लेती हूँ फिर आप लोगों से मिलती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ और मैं आप लोगों को पहले से ही इन्वाट कर रही हूँ कि आप लोग भी कचोडिया खाने के लिए आ जाईये तो मैं बनाने के बाद ही मिलूंगी आप लोगों से क्योंकि मैं बहुत जल्दी में हूँ, आज मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकती हूँ, फिर कभी दिखाएंगे कोचोडिया कैसे हम बनाते हैं, तो फ्रेंट्स में बनाने के बाद ही आप लोगों से मिलती हूँ. तो फ्रेंट्स ये थोड़ा सा वीडियो जो है मैंने शुभाई का रिकॉर्ड कर लिया था, तो आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो हैं बूढ़ी शाश है, हमारी तो इनको दवा पानी लेने जाना पड़ता है, तो ये लोग दवा लेने जा रहे हैं, बुढ़ापे में तो तवियत अकसर ही खराब होती रहती है, तो इनके लिए दवा लेने जा रहे हैं, और इनके साथ में शारी वेवस्थाएं करके ले जानी पड़ती हैं, जैसे की बॉटल में पानी और ग्लाश और चम्मश सारी शिविधाएं होती हैं, क्योंकि इनको छोड़के हम लोग नहीं जा सकते हैं कहीं अकेले तो इनके लिए दो लोगों की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है कि इनको पकड़के बैठना पड़ता है, तो यह लोग अभी शुवय का शमय है, तो दवा लेने जा रहे हैं, तो जल्दी लोट आएंगे, क्योंकि बुढ़ापे में तो अक्सर दिक्कते होती ही रहती हैं, तो फ्रेंड्स मैं आ चुकी हूँ किचन में, और कचोड़ियां हमारी बनना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि काफी शमय हो गया था, थोड़े से काम के लिए मैं बाहर भी गई थी और काफी शमय हो गया था, तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई हूँ कि मैंने क्या-क्या एट किया था, मैं किसी और समय आप लोगों को दिखाऊंगी, तो फ्रेंड्स मैं चुन्नी जो है अपने सर पे रख ली है क्योंकि इससे क्या होता है, हमारे बुढ़े बुजरू कहके गए हैं कि इससे फिर जखने से तेल कम जलता है, तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो बाहर का मौसम कुछ इस तरीके से हो रहा है, वैसो तो बारिस इस बार नहीं हुई है, जिस तरीके से बारिस होनी चाहिए बारिस नहीं हुई है, लेकिन दो दिनों से क्या होता है कि शाम को थोड़ी बहुत बारिस हो जाती है, तो मौसम ठंडा हो जाता है और सुबह एतिनी ज़्यादा गर्मी रहती है, कि सारे लोग काफी परिशान हो जाते हैं तो प्रेंट्स ये लेजिए बनके हमारी कचोरिया और चाय बनके हो गई है तयार और आप लोगों को मैंने पहले से ही इनवाट का पिया था तो आप लोग भी आके खाली जिए और चाय भी साथ में पी लीजिए तो फ्रेंट्स पार्कु समय हो गया है और आज के लिए बस इतना ही तो आप लोगों को मैं किसी न्यू वीडियो में में विखती हूं तब तक के लिए बाई बाई